नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हो हमारा यूट्यूब चैनल जितिंदर मुशिन वी कंपनी आज हम आपके लिए लेके आए हैं कैसा बिजनेस आइडिया जिसे आप अपने घर से शुरू करके असानी से काफी पैसा कमा सकते हैं चोटा सा यह बिजनेस है जितना इंवेस्टमेंट आप अब शुरू कर सकते हैं तो चलिए जान लेते हैं यह बिजनेस क्या है कैसे शुरू करना है और क्या इसका का इंवेस्टमेंट है चलिए शुरू करते हैं दोस्तो आज की वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि किस तरह से आप अपना खुद का नोटबुक्स का ब्रांड बना सकते हैं इस वीडियो में हम बताएंगे नोटबुक्स बनाकर उसे सेल करने को दोस्तो यह है एक बड़ा बिजनिस और मैनुफेक्चरिंग बिजनिस अधिकतर अच्छा मुनाफ़ा देता है नोटबुक्स की सबसे आधा खरीद स्कूल और कॉलिज के स्टुडेंट्स के दुआरा होती हैं इस से अलग गवर्मेंट और प्राइवेट सेक्टर के सभी ओफिस्स में इसका प्रयोग होता है इसके अलावा सभी दुकानों पर और सभी बिजनिस में अपना हिसाब और बाकी जानकारी रखने के लिए भी नोटबुक का यूज होता है नोटबुक की मार्किट बहुत बड़ी है और अगर ऐसे में आप इसकी मैनुफेक्शरिंग का बिजनिस करते हैं तो आप इससे बहुत अच्छा बिजनिस सेटप कर सकते हैं तो आज की वीडियो में हम इसी बिजनिस की पूरी जानकारी देने जा रहे हैं की कैसे आपको नोटबुक बनाना शुरू करना है क्या मशीन चाहिए होगी कैसी और कितनी जगे चाहिए होगी कितना खरचाएगा इस काम में और कितना मुनाफ़ा आप इस काम में ले सकते हैं तो आप इस वीडियो को हम तक जरूर देखें और वीडियो को लाइक भी कर दें तो दोस्तो सबसे पहले बात करते हैं कि क्या करना होता है इस बिजनिस में दोस्तो इस बिजनिस में आपको सबसे पहले एक जगेह कपर बन करना होता है जहां से आप इसकाम को शूरू कर सकते हैं इसके बाद आपको note book बनाने के लिए machine खरीदनी होती है और कच्छा माल खरीदना होता है इसके बाद आप दो या तीन कारी कर लगा कर काम को शूरू कर सकते हैं माल त्यार करने के बाद आप उसे होल जेल और रिटेल मार्केट में बेशते हो और मुणाफ़ा कमाते हो अब आपको बताते हैं कि इस काम में आपको कैसी और कितने जगह चाहिए होगी दोस्तो आपको इस काम के लिए कम से कम 40 कसश येखे की दूरत होगी जहां से आप माल को तेयार करते हो और जगे किसी भी इस्तान पर हो सकती है इस काम में अच्छी लोकेशन की आपको दूर्थ नहीं होगी चु ri majority आप माल सिर्फ तियार कर रहे हो उसे आपको बेशना नहीं है उस इस्तान से तो इस्तान कोई भी हो सकता है अब आपको बताते हैं कि मशीन कितनी लगेंगी और मशीन कितने रुपे में आपको मिल जाएंगी दोस्तो आज हम आपको बताएंगे model 3 के बारे में जिसमें हमारा पहला मशीन आता है notebook stitching machine motorized दूसरा आता है notebook edge squaring machine और तीसरा आता है paper cutting machine semi automatic तो इन तीनों मशीनों से आप starting करके सभी type का notebook बना सकते हो तो आप देख सकते हो वीडियो में कि कैसे आपका notebook stitching हो रहा है आपने paper और title को इकठा करके रख देना है और इसने automatically pin लगाते जाना है दूसरे number पे आपका आता है notebook edge squaring machine pin लगे होए notebook को आपने edge squaring machine में लेके जाना है उसमें रखोगे और button प्रेस करोगे इसने automatically back square कर देना है squaring करने के बाद आप देख रहे हो जैसे दो दो copy का set है उसको single single में convert करने के लिए paper cutting machine का काम होता है तो paper cutting machine में आपने notebook रखनी है यह सारी semi automatic button से operate है इसमें कोई manual operation नहीं है आपने button दबाना और इसने automatically सारा cutting करते जाना है तो यह 3 machine है semi automatic model में जो हमारे यहां model 3 में मिलेगा आपको जो हमारे शो हमारे बटें करने पारे बारे यह सकते है तो दो हमारे पारे हो खहा है तो यह सारी है उसक रहाँ भाव खहाँ झाल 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 तो ये थी तीन मशीने नोटबुक मैनुफेक्चरिंग के लिए सबसे पहले नोटबुक स्टेचिंग मशीन फिर आपने देखा एज स्क्वेरिंग मशीन और ये देखा आपने सेमी आटोमेटिक पेपर कटिंग मशीन इन तीनों मशीनों के आपके कौस्टिंग तक्रीबन साड़े पांच से लेके 6 लाग के आसपस आपको मिल जाएगी और अगर आपने पैकिंग मशीन लेना हो जिसमें आपका श्रिंग पैकिंग होगा तो वो भी आप ले सकते हो उसको लेने से ये आपका फैदा होगा जैसे नोटबुक आप देख रहे हो रेडी हुई है इनको आप पैक करके रख सकते हो जिससे आपका स्टॉक में रखना काफ से मिलेंगा और कितने रुपे परसी किलों के हिसाब से मिलेंगा दोस्तों कच्छे माल मैं आपको पेपर और नोडबुक का aming काक़र कहरीदना होगा इसके लावा आपको कुछ नहीं चाहिए दोस्तों नोडबुक का पेपर लाइन्न वाला पूरी तरह से तियार मिल जाता है और नोड़ बुक कवर भी आपको तियार मिल जाते हैं आप अगर चाहें तो नोड़ बुक कवर पर औरडर पर अपनी नोड़ बुक का नाम लिखवा सकते हैं जिससे आप अपने नाम की नोटबुक मार्किट में सेल कर सकते हैं इससे आगे चल कर आपका अपना नोटबुक ब्रैंड भी बन सकता है दोस्तो ये कच्चा माल आपको किसी भी बड़े शहर की होलसेल मार्किट में मिल जाएगा और दोस्तों ये कच्छा माल 50 रुपे से लेकर 60 रुपे परजी किलो तक आपको मिल जाएगा जागे है मशीन और कच्छा माल की विवस्था करने के बाद आपको मैन पावर चाहिए होगी जिसके लिए आप दो कारीगार रख सकते हैं माल तयार करने के लिए अब इस काम को शुरू करने में कुल कितने पैसे लगेंगे आप आपको इसके बारे में बता देते हैं दोस्तों आप बात करते हैं प्रोफिट की इस काम में 100 पेज़ की एक नोटबुक तयार करने में आपका जो खर्च आएगा वो 9 रुपे से 10 रुपे होगा और आप इसको अगर होल सेल मार्किट में बेचेंगे तो आपको एक नोटबुक पर 4 रुपे से 5 रुपे मिल जाएंगे अगर रीटेल मार्किट में आप अपना माल ले जाकर बेचते हैं तो एक ही नोटबुक पर आपको 7 रुपे से 8 रुपे मिल जाएंगे तो दोस्तो इस काम में मुनाफ़ा भी अच्छा है एक बार आप अकर इस काम को शुरू कर लेते हैं तो आपको बस होलसेल और रिटेल मार्किट में अपने सम्मन्द अच्छे करने होंगे जिससे आप जादा से जादा माल बेच सकें इतना ही था आज की वीडियो में इन वीडियो को लाइक करें शेर करें और हमारे चानल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को दबाएं जिससे आपको हमारी सबी वीडियो सी जानकारी मिलती रहें बाए दोस्तों अगली वीडियो में मिलते हैं झाल झाल